दोस्तों अगर आपको भी इंडिया और आस्ट्रेलिया प्राइम मिनिस्टर 11 के बीच खेला गया है कांटे का प्रेक्टिस मैच पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कीजिएगा आज की वीडियो का लाइक टारगेट केवल 400 लाइक का है दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना बिलकुल भी न भूले दोस्तों आखिरकार इंडिया और आस्ट्रेलिया प्राइम मिनिस्टर 11 के बीच पहले दिन का खेल रद होने के बाद दूसरे दिन एक कांटे का मुकाबला 50-50 ओवर का खेला गया जिसमें कुछ ऐसा हो गया जिसे देखकर तो पूरा क्रिकेट जगत दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर हो गया और सोचने लगा कि क्या प्रैक्टिस मैच में भी ऐसा चमतकार देखने को मिल सकता है जी हाँ आपको बता दे सबसे पहले तो भारतिय कप्तान रोहित शर्मा ने इस मैच में टॉस जीत कर पहले आस्ट्रेलिया की प्राइम मिनिस्टर 11 को बल्ले बाजी करने का नियोता दिया कैनबरा के मैदान पर अपनी टीम को एक धाकड शुरुआत दिलाने मैट रैंशो के साथ सैम कांसटोस की खतरनाक जोड़ी मैदान में आई थी जिनके कंधों पर अपनी टीम को एक अच्छी शुरुआत दिलाने की बड़ी जिम्मेदारी थी तो उनके सामने खड़े थे इनफॉम भारतिये खुंखार गेंदबाज जिनके सामने रन बनाना तो दूर गेंद का संपर्क बलने से करना भी उनके लिए मुम्किन नहीं हो रहा था अब सो ही सकते हैं कि चौथा ओवर लेकर आए आकाश दीप के खिलाफ सैम कांसाटॉस ने एक शानदार चौका लगाया और अपनी टीम को तेजी से आगे बढ़ाने की शुरुआत कर दी लेकिन दोस्तों उनका यह प्लैन ज्यादा लंबा नहीं चला पांचवा ओवर लेकर आए मुहमद सिराज ने अपनी आग उगलती हुई गेंदबाजी से मैट रैंडशा को अपने जाल में फंसा लिया जिनका आसान सा कैच देवदत पडिकल ने लपक कर आस्ट्रेलिया को पहला जटका दे दिया था जहां यह खिलाडी बीस गेंदे खेल कर मात्र पांच रन बना पाया और बहुत जल्दी टीम इंडिया को पहली सफलता हासिल हो गई थी अब ऐसा लगा था कि आस्ट्रेलिया तो दबाव में आ जाएगी लेकिन दोस्तों यह तो टीम इंडिया पर ही उल्टा पड़ गया जहां मैदान में उतरे गुडविन ने आते ही पहले ही गेंद पर मैदान को चीरते हुए थर्ड मैन की दिशा में चौका बटोरा और अपने तेवर टीम इंडिया को दिखाएं तो पांचवा ओवर लेकर आए आकाश दीप की पहली ही गेंद पर सै कांसटोस ने चौका आए थे तब ही बारिश की वजह से मैच को रोक दिया जाता है और दोस्तों जब दोबारा मुकाबला शुरू हुआ तो मैच 46 ओवर का कर दिया जाता है लेकिन आते ही दो गेंद बांध ही आकाश दीप ने अपना बदला लेते हुए गुडविन को ररशब पंत के हाथों क पैच आउट करवा कर औस्ट्रेलिया को दूसरा जटका दे दिया था जहां यह खिलाडी भी केवल चार रन बना पाया और टीम इंडिया ने पूरी तरीके से मैच में शिकंजा कस लिया था अब सैम कांसटोस का साथ निभाना जैक क्लेटन आये थे लेकिन भारतिये गेंद ओवर के बाद तो पूरा गेम ही बदल गया ग्यारहवें ओवर में सैम ने सिराज को थपड की तरह दो चौके लगाए तो अगले ही ओवर में आकाश दीप पर धावा बोलते हुए इन दोनों बल्ले बाजों ने दो शानदार चौके लगाए और अपनी टीम को 49 रनों तक पहुँचाया तेरा ओवर में आस्ट्रेलिया ने 50 रन बना लिये थे तो अब तो इन दोनों ने तांडव मचा दिया था मैदान पर वह तो केवल चौकों से ही डील कर रहे थे 16 ओवर में ही आस्ट्रेलिया ने 76 रन बना लिये थे हरशित राना की गेंद पर चौका लगा कर सैम कांसटॉस ने 50 रनों की दमदार साज़िदारी भी अपने पार्टनर के साथ बना ली थी जो टीम इंडिया के लिए खत्रे की घंटी थी तो इसी ओवर में तूफानी चक्के से इस खिलाडी ने केवल 49 गेंद में अपना खतरनाक अर्धशतक भी ठोक दिया था तो उसके बाद भी रुकना क्या होता है वह तो उन्हें आता ही नहीं था उनकी तूफानी बल्लेबाजी का नतीजा हुआ कि 20 ओवर में ही ऑस्ट्रेलिया ने 111 रन बना लिये थे उन्होंने भारतिये टीम की नाक में दम कर दिया था तो वहीं दोस्तों इन दोनों खिलाडियों के बीच 100 रनों की दमदार पार्टनर्शिप भी हो चुकी थी जहां यह बल्लेबाज 52 गेंद पर 40 रन बना कर पेवेलियन लोटा तो दोस्तों बैटिंग करने उतरे ओलिवर डेविस के भी डंडे ओवर की अंतिम गेंद पर उखाड कर इस खिलाडी ने ऑस्ट्रेलिया इखेमे में हाहाकार मचा दिया था जहां ओलिवर को तो खाता भी खोलने का मौका नहीं मिला 131 रनों पर ही ऑस्ट्रेलिया ने अपने चार बल्लेबाजी गवा दिये थे मैच पूरी तरीके से पलट चुका था अब कांसर्टोस का साथ निभाना खुद कप्तान जैक एड़ड़्स आ चुके थे लेकिन दोस्तों अब हर्षित ने तो अकेले ही ऑस्ट्रेलिया के पर खच्चे उड़ाने का मन बना लिया था और पचीसवें ओवर में इस बार आते ही हर्षित ने पहले ही गेंद पर कप्तान एड़ड़्स को प्रसिद्ध कृष्णा के हाथों कैच आउट करवा कर आधी ऑस्ट्रेलिया की टीम को समेट दिया तो तीसरी ही गेंद पर बैटिंग करने उतरे सैम हारपर को भी उसी अंदाज में प्रसिद्ध के हाथों कैच करवा कर हर्षित ने औस्ट्रेलिया के चह बल्ले बाजों को घुटनों पर ला दिया था जहां हारपर पर तो खाता भी नहीं खोल पाए औस्ट्रेलिया तो भरोसा ही नहीं कर पाई कि उनके साथ ये क्या हो गया जहां एक पल में पूरा मैच टीम इंडिया की जोली में आ गया था बैटिंग करने उतरे एडनो कॉनर को भी प्रसिद्ध कृष्णा ने नितेश रेड़ी के हाथों कैच करवा कर आस्ट्रेलिया को सातवा जटका दे दिया था जहां ये खिलाडी भी केवल चार रन बना पाया और 138 रनों पर ही आस्ट्रेलिया के साथ धुरंधर भारत के सामने धेर हो गए थे एक तरफ खड़े कांस्टास अपनी टीम की बरबादी का ये खौफनाक मंजर देख रहे थे जहां उन्हें तो भरोसा ही नहीं हुआ कि चुटकियों में कैसे पूरा मैच ही उलट पुलट गया उनका साथ निभाने अब हैनो जैकब्स आये थे इस खिलाडी ने आते ही सुंदर की गेंद पर तूफानी छक्का लगा कर 29 ओवर में ऑस्ट्रेलिया को 154 रनों तक पहुँचा दिया इन दोनों खिलाडीों ने डट कर भारतिये गेंदबाजों का सामना किया और वह मोमेंट भी जल्द आया जब कांसटॉस ने केवल 90 गेंद पर अपना शानदार शतक भारत के खिलाफ जड़ कर अपनी काबिलियत से दुनिया को रू बरू करवाया देखते ही देखते इन दोनों ने 50 रनों की साज़ेदारी भी बना ली थी आस्ट्रेलिया इस मैच में संभाल चुकी थी लेकिन दोस्तों सेंचुरी पूरी करने के बाद यह खिलाडी ज्यादा देर तक मैदान में खड़ा नहीं हो पाया 14 चौके एक छक्के की बदौलत 107 रन बना कर खेल रहे सैम कांसटॉस को आकाश दीप ने 9 दीप सैनी के हाथों कैच करवा कर पवेलियन का रास्ता दिखाया इसी के साथ आस्ट्रेलिया को आठवा जटका भी लगा तो दोस्तों उनके आउट होने के बाद आस्ट्रेलिया एक खिलाडी ज्यादा देर तक बल्ले बाजी नहीं कर पाए इस बीच हैनो जैकब्स ने अपनी शानदार पचास भी पूरी की लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ जैक निजबत के रूप में आस्ट्रेलिया को नौमा जटका रविंद्र जडेजा ने दिया तो आखरी विकेट हैनो जैकब्स का वाशिंग्टन सुन्दर ने चटकाया जो 61 रन इस मैच में बना कर पवेलियन लौट गए इसी के साथ साथ पूरी की पूरी आस्ट्रेलिया 43 दशमलव दो ओवर में 240 रनों पर ओल आउट हो गई जहां हरशित राना को सबसे अधिक कर सफलताएं हासिल हुई तो वही आकाश दीप को भी दो बड़े विकेट मिले तो वही प्रसिध सिराज, नवदीब सैनी और रविंद्र जडेजा को भी एक-एक सफलता मिली अब भारतिय टीम के सामने एक आसान सा लक्ष था जिसका पीछा करना टीम इंडिया के लिए उतना मुश्किल नहीं होना चाहिए था अब टीम इंडिया को धमाकेदार शुरुआत दिलाने की एल राहुल के साथ यशस्वी जैसवाल की तूफानी जोडी मैदान में उतरी थी जिन्होंने आते ही सीधा ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों पर आक्रमन करना शुरू कर दिया दूसरे ओवर की तीसरी ही गेंद पर यशस्वी ने चौका जड़कर अपने तेवर ऑस्ट्रेलिया को दिखा दिये थे तो चट में ओवर में जैक निस्बत की पहली दो गेंद पर ही दो चौके जड़ कर यशस्वी ने आस्ट्रेलियाई खेमे में हड कंप मचा दिया था ये खिलाडी तो कमाल की फॉर्म में चल रहा था तो अगले ही ओवर में बोलेंड को बाउंडरी के दर्शन करा कर केल राहुल ने भी अब आक्रामक रूप दिखाना शुरू कर दिया उनकी तूफानी बल्ले बाजी से आठ ओवर में ही टीम इंडिया 21 रन बना चुकी थी हालांकि पिच से आस्ट्रेलिया के गेंदबाजों को भी खूब मदद मिल रही थी रन बनाना उतना आसान नहीं था लेकिन विकेट चटकाने में उनके गेंदबाज पूरी तरीके से नाकाम्याब हो रहे थे दस ओवर के पावर प्ले में इन दोनों ने टीम इंडिया को 31 रनों तक पहुँचा दिया था तो 13 वे ओवर में चारली एंडरसन की धजियां उडाते हुए यशस्वी जायसवाल ने एक के बाद एक तीन ताबर तोड चौके जड़कर टेस्ट मैच को टी ट्वेंटी में तबदील कर दिया था इन दोनों के बीच देखते ही देखते 50 रनों से अधिक की दमदार साज़ेदारी हुई लेकिन फिर 75 रन पर भारत का पहले विकेट जैसवाल के रूप में गिरा चारली एंडरसन ने यशसवी जैसवाल को आउट कर भारत को पहला जटका दिया जैसवाल बेहद आकरामक बल्ले बाजी कर रहे थे उन्होंने ने 69 गेंद में 45 रन की शानदार पारी खेली और इसके बाद बल्ले बाजी करने आए शुभमन गिल और फिर गिल रहुल ने खतरनाक बल्ले बाजी कर आस्ट्रेलिया प्रधान मंत्री एकादश को हिला कर रख दिया तो भारतिय बल्लेबाजों की ऐसी तूफानी बल्लेबाजी के आगे तो आस्ट्रेलिया नत मस्तक हो गई वही दोस्तों राहुल 27 रन बनाकर रिटायर्ड हर्ट हो गए यहां तक की बैटिंग करने उतरे कप्तान रोहित शर्मा भी केवल 3 रन बना पाए उन्हें एंडरसन ने ओलिवर डेविस के हाथों कैच कराया पांचवे नंबर पर बल्लेबाजी के लिए नीतीश कुमार रेडडी उतरे उस्ट्रेलिया ने जीत की खुशी मनाना शुरू कर दिया था उन्हें लगा था कि वह मैच में वापस आ जाएंगे लेकिन दोस्तों तभी शुभमन गिल के साथ मिलकर नीतीश रेडडी ने पूरे मैच का पांसा पलट दिया इन दोनों ने पहले टीम इंडिया को सौ रन के पार पहुंचाया गिल ने अर्ध शतक ठोका इस अभ्यास मैच में शुभमन गिल का बल्ला जम कर गर जा उन्होंने 62 गेंदों में अर्ध शतक जड़ा और रिटायर्ड हर्ट होकर पवेलियन लौट गए वहीं नीतीश 42 रन बनाकर आउट हो गए उन्हें कोनोर ने अपना शिकार बनाया अब बल्ले बाजी के लिए वाशिंग्टन सुंदर और रवींद्र जड़ेजा उतरे और उनकी शानदार पारियों की बदौलत टीम इंडिया ने इस टेस्ट मैच में धमाकेदार अंदाज में जीत दर्ज की